नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, एक छः तीन दो हज़ार तेईस के डेट में एक लेटर इशू हुआ है जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। देखिएगा, भारत सरकार का यहाँ पे रेल मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ railway और railway बोर्ड के तरफ से। अब ये जो लेटर है वो एक्चुअल में किस लिए इम्पोर्टेंस है ये तो अभी आपको पता चल ही जाएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए, बहुत दिनों से ये वेट कर रहे थे आप लोग कि कब वैकेंसियाँ आएगी, तो यहाँ पे वैकेंसियाँ के लिए जो चीज़ें हैं वो शुरुआत हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो सब्जेक्ट लिखा गया है, subject stand by waiting list candidate जो है वो टेक्नीशियन, उसके बाद जेई और पैरामेडिकल जो आपके जितने भी स्टैंड बाई लिस्ट के लिए निकाले गए थे उसके संदर्भ में लिखा गया है। इसका मतलब ये है कि अब वैकेंसियाँ इसकी क्लोज कर दी गई है, अब नए सिरे से वैकेंसियाँ निकाली जाएगी, जैसा कि यहाँ पे देखिएगा लिखा गया है। और लिखा गया है instruction were issued to all zonal railway and PU यानी कि public sector wide board letter number issued on date तीन तीन को एक लेटर लिखा गया था, उसी में बताया गया था, उसको विड्रॉ कर लिया गया है, यानी कि उसको पीछे मतलब कि ले लिया गया है। और उसके बाद इसमें दे रखा है there will be no further communication regarding technicians JE DMS CMM and various paramedical category, hence process is close. कहने का मतलब ये है कि अब इन सभी जगह में अब कम्युनिकेशन नहीं होगा बच्चों के साथ, और ये जो प्रोसेस है 2018 वाला पैरामेडिकल टेक्नीशियन जेई का, उसको क्लोज कर दी गई है। अब नए सिरे से रिक्रूटमेंट होगी। हालांकि इसमें नहीं लिखा गया है कि नए सिरे से रिक्रूटमेंट होगी, लेकिन ये इंटरनल न्यूज़ है कि इसीलिए क्लोज किया गया है कि अब जितने भी vacancy है उसको नए vacancy में इंक्लूड कर अब बाहर वैकेंसियाँ निकाली जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि जो पिछला जो प्रोसेस वेटिंग का चल रहा था उसको क्लियर कर रहे थे, उसको फर्दर जो है यहाँ पे देखिएगा हेंस प्रोसेस is close, यानी कि जो प्रोसेस चल रहा था बार बार लिए जा रहे थे उसको क्लोज कर दिया गया है। अब नए सिरे से वैकेंसियाँ निकलेगी। ये 100% इंटरनल न्यूज़ है और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई इंटरनल न्यूज़ फिर से आती है मैं आपको कन्वे कर दूंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। सबसे बड़ी खबर है कि alp technician की तो 100% श्योर है, अब काउंटिंग चल रही है कि कितना vacancy निकाली जानी है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।